नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने एक बड़ा खुलासा किया है कमलनाथ को लेकर, जहां पर सियासी हलचलें काफी तेज हो चुकी हैं। जिन सियासी गलियारों में ये कहा जा रहा है कि कमलनाथ जल्द ही भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम सकते हैं। ना सिर्फ कमलनाथ बल्कि उनके बेटे NakulNath भी भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो सकते हैं और भारतीय जनता पार्टी में शामिल होकर कांग्रेस पार्टी को अचानक एक बड़ा झटका दे सकते हैं। इन्हीं बीच कांग्रेस की तरफ से कई बड़े बयान जारी होते हुए नजर आ रहे हैं, जिसमें जीतू पटवारी ये कहते हैं कि कमलनाथ ने यहाँ पर फोन पर बातचीत की है। जीतू पटवारी कहते हैं कि मैंने कमलनाथ को फोन मिलाया था और इस बारे में जानकारी हासिल करने की कोशिश की। तो जीतू पटवारी ये कहते हैं कि उस वक्त कमलनाथ ने ये कहा था कि जो मीडिया में खबरें चल रही हैं, जो यहाँ पर खबरें बनाई जा रही हैं, सरासर वो अफवाहें हैं, यहाँ पर इन पर ध्यान ना दिया जाए। मैं कांग्रेसवासी हूँ और कांग्रेसवासी ही रहूँगा। जीतू पटवारी ने तो ये दावा कर दिया कि यहाँ पर कमलनाथ कांग्रेस को छोड़कर कभी नहीं जाएंगे। वो कमलनाथ जो इंदिरा गांधी के तीसरे बेटे कहे जाते हैं, वो कमलनाथ जो कांग्रेस पार्टी की मध्य प्रदेश में रीढ़ की हड्डी कहे जाते हैं, वही कमलनाथ जब भारतीय जनता पार्टी में जाने के संकेत मिलते हुए नजर आ रहे हैं तो कांग्रेस की तरफ से तमाम कोशिशें की जा रही हैं ताकि यहाँ पर कमलनाथ भाग ना जाएं, यहाँ पर कमलनाथ कांग्रेस पार्टी को छोड़ ना दें। इस कड़ी में जीतू पटवारी भी लगातार मीडिया के सामने आकर सुर्खियां बटोर रहे हैं और लगातार कमलनाथ को लेकर ये कहते हुए नजर आ रहे हैं, इंदिरा गांधी का तीसरा बेटा ये बड़ा कदम या कांग्रेस पार्टी को धोखा कभी नहीं दे सकता है। लेकिन अब यही देखना होगा कि क्या कमलनाथ को लेकर जीतू पटवारी के जो बयान सामने आए हैं, तो क्या इस बयान के आधार पर कमलनाथ यहाँ पर कायम रहते हुए नजर आएंगे, या जिस तरीके से बिहार में नीतीश कुमार ने पलटी मारी है उसी आधार पर यहाँ पर कमलनाथ भी पाला पलटते हुए नजर आएंगे। इस मुद्दे को लेकर क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की बाकी और तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।